हेलो फ्रेंड्स, वैलकम बेग टो माई चैनेल, सुरेखा निटिंग फ्रेंड्स, आज मैं यह सिंगल कलर का पैटर्न लेकर आही हूं बहुत प्यारा है, देखें कितना प्यारा लग रहा है और यह जितना प्यारा लग रहा है, बनाने में ऊथना ही ईजी है देखिए यह रोंग साइड है इसकी चार सलाई का यह पैटर्न है और इस पैटर्न के लिए हमें इवन नंबर में फन दे लेने होंगे बोर्डर बनाने के बाद दो मैंने सिंपल सलाई बनाई है यहां पर सीधी साइड से सीधी और रोंग साइड से उल्टी उसके बाद यह राइट साइड से सुरू होता है तो जैसे मैंने यहां से शुरू किया था दो सलाई सिंपल बनाने के बाद वैसे ही मैं इसको यहां से स्टार्ट कर रही हूँ ध्यान चे देखिएगा फर्स्टी चे इसे चाहे तो आप बुनने चाहे इसको आप स्लिप कर लें यह मैंने बुना धागा आपने करप लिया दो फंदे उल्टे बुने यह दो फंदे उल्टे बुनने के बाद इन्हें वापस हम सलाई पर लेंगे ऐसे धागा पिछे करेंगे फिर सलाई पर लेंगे फिर धागा आगे करेंगे और फिर दो फंदे उल्टे बुनेंगे तो यही दो फंदे बार बार रिपीट होगे फिर इन्हें सलाई पर लेंगे फिर धागा पिछे करेंगे देखिए और फिर इन्हें वापस सलाई पर लेंग धागा पिछे करेंगे फिर सलायपर ले लेगे और धागा आगे करके फिर दो फंदे उल्टे बुनेंगे एक दो यही रीपीट होगा इसमें बार बार दागा आगे करेंगे, फिर दो फंदे, उल्टे बुनेंगे, फिर ये वापस सराय पर लेंगे, दागा पिछे करेंगे, फिर लाय पर लेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे, उल्टे बुनेंगे, है ये यह जोगे करेंगे को आइज inde की लाश्ट रिपीट है मैंने सारी यह बना ली है यह लट необходимо है वापस सलाइ पाल लेए थाइफ पीच्छे करेंगे यह सलाइपट ले लेगे और ये फंदा जो लास्ट वाला है इसको उल्टा बूं देंगे अब धागा में तरफ नहीं करेंगे लास्ट में यह पहली सलाई थी रोंग साइड से दूसरी सलाई रोंग साइड से यह फूरी सलाई उल्टी बुनी जाएगी हर बार तो यह बहुती जी है इसको हम बना लेते हैं कि देखिए मैंने यह दूसरी सलाई बना दी है लास्ट वाला संदर मैंने रोंग साइड से बगार बुना ले लेती हूँ कि देखिए यह किनारी जो है हमारी ऐसी स्मूध होके आती है बनती हुई आती है अब इधर से हम इसको ऐसे बुन लेंगे बैक साइड से, आप चाहें तो इसे उधर से बुन लें और राइट साइड से सिलिप कर लें, देखें हमने पहले ये वाला फंदा बुन के, पहले वाला फंदा धागा आगे करके दो फंदे उल्टे बुने थे, अब हमें क्या करना है, ये तीसरी सलाई है, अब हमें क्या करन है एक फंदा और हमें सीधा बुनना है अब धागा आगे करेंगे फिर वही पैटर्ण है जो हमने पहले बनाया था दो फंदे उल्टे बुनेंगे कि दो फंदे उल्टे बुनने के बाद लेप सलाई पर वापस ले लेंगे और धागा पीछे करेंगे कि दे आगा दो फंदे उल्टे बुनե है कि देखिए हमारे पेर बंते जाते हैं मैं आपको दिखाते हून यह हमारे दो foreign फंदों के पेर बनते जाते है तो इस बार तीसी के में जो हम फंदे बुन रहे हैं एक इसपेर में से बुनते हैं हम एक उस पेर में से, यह ऐसे होता है, ऐसे, एक इस पेर में से, यह देखिए, यह देखिए, यह इस पेर में से है, यह इस पेर में से है, तो यह दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे, लेट सलाई पर वापस लेंगे इनको, दागा पीछे करेंगे, फिर राइट सल रहेगा इसमें तीसरी सलाई आये लास्ट रिपीट है दो फंदे उल्टे बुनेंगे लैट सलाई पड़ लेंगे दोनों फंदे धागा पिछे करेंगे फिर वापस राइट सलाई पड़ लेंगे और ये देखिए जैसे हमने शुरू में दो फंदे सीधे बुने है वैसे ला पंदे सीधे आएंगे ये हमारी तीसरी सलाई थी ये रोंग साइड है चोथी सलाई है ये पूरी उल्टी आएगी अब दिखाते हूं मैं आपको ये देखिए पेर बन रहे हैं हमारे ये देखिए हमारे ये पेर बन रहे हैं तो ये पूरी सलाई हमारी उल्टी आएगी हाए है है अॅ झीआ दे seriously मैंने चार स्वाल कमक्रीट कर ली है और यह team हमारा कम्राյ गया है कगे कितना प्लाव लग रहा है अब आपको यहीचा स्रै बार बर रिबीट करना कि दागा इन दो फंदु को वापस अपर दागा पीछ ऌत करें दागा चली पकल पुलूं बूलूंडबनेंगे थोड़ा सा परिवर्तन होगा तेसे चलाई में ये फंदा भी सिधा बनेगा ये फंदा भी सिधा बनेगा दो फंदे सीधा बनेगे और अगले दो फंदों पर पैटर्ं डलेगा, यहां से स्टार्ट होगा तो इस तरह से ये देखिए इस तरह से बनता जाता है आई हो कि आपको यह अच्छा लगा होगा और समझ में भी आ गया होगा और यदि अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ने भूलें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई